नमस्कार दोस्तों, अभी हम खड़े हैं Chandigarh airport पे और आज हम जा रहे हैं मुंबई। मुंबई क्यों जा रहे हैं? क्योंकि मुंबई से हम जाएंगे goa. goa की डायरेक्ट फ्लाइट हमें मिली नहीं, तो हमने डिसाइड किया यहाँ से मुंबई और मुंबई से बाय ट्रेन हम जाएंगे goa. और बहुत बढ़िया जर्नी होने वाली है ये। अभी हम एयरपोर्ट पे खड़े हैं, यहाँ पे एक लॉन्ज है, यहाँ पे लिमिटेड कार्ड्स चलते हैं, तो हम चेक करेंगे कि Chandigarh airport पे लॉन्ज कैसा है और उसमें क्या क्या सर्विसेज अवेलेबल है और कौन कौन से कार्ड वहाँ चलते हैं, वो सारी जानकारी आपको देंगे। तो आपसे निवेदन है कि वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। दोस्तों ये है Chandigarh airport पे लॉन्च, इसका नाम है दी क्रैम बार और इस पर कौन कौन से कार्ड चलते हैं इसके बारे में हम आपको वीडियो में आगे बताएंगे और कैसी सर्विस है इसकी ये भी आपको बताएंगे। तो ये बिल्कुल ही सिक्योरिटी चेक इन करोगे उसके साथ ही ये लॉन्ज है, छोटा सा लॉन्ज है। चेक करते हैं इसकी सर्विस कैसी है। खोली क्या गए आ खोली क्या चेक
चिकन टिक्का
चिकन टिक्का चाउमीन अगले क्या खोली अगला खोली चलो पाला पाला
ट्राई कर लेना थोड़े से।
सैंडविच। तो दोस्तों अभी हमने लॉन्ज एक्सेस कर लिया है और जो लॉन्ज का एक्सपीरियंस है वो एवरेज है। खाने में सिर्फ तीन चार वैरायटी थी और लंच टाइम, डिनर टाइम और ब्रेकफास्ट में मेन्यू बदलता रहता है। और यहाँ पे जो कार्ड एक्सेप्टेड हैं वो सिर्फ लिमिटेड से हैं, जिसमें आप मोस्टली हाई एंड कार्ड्स होते हैं, जैसे आई सी आई बैंक का हो गया, एक्सिस बैंक का हो गया, विस्तारा कार्ड हो गया। तो मैं लिस्ट डाल दूंगा, वही कार्ड चलते हैं। रुपये सेलेक्ट कार्ड वगैरह या कोई रुपये वाले कार्ड यहाँ पे नहीं चलते, तो आप उस हिसाब से अपना आ, कार्ड लेके आइएगा। बट ठीक है कि आपको दो रुपये में खाना डिसेंट मिल जाता है, बट मेन्यू बहुत ही ज़्यादा छोटा है। I think इनको थोड़ा इम्प्रूव करना है और सीटिंग भी बहुत ज़्यादा कम है, बिल्कुल छोटा सा रेस्टोरेंट है। बाकी खाना ठीक था। अभी हम हितेश भाई से पूछते हैं इनका क्या विचार है इस लॉन्च के बारे में।
हाँ जी हितेश जी, कैसा लगा लॉन्च?
हाँ जी सर, ठीक था, ज़्यादा ज़्यादा बड़ा भी नहीं था पर बट ठीक था। और दो रुपये में तो ठीक है, दो रुपये में क्या ही मिलेगा आपको, पर उस अकॉर्डिंग ठीक था। जो भी फूड वगैरह भी थे, अब वैरायटीज़ कम थी लेकिन टेस्ट ठीक था।
दोस्तों अभी हम एयरपोर्ट पे बैठे हैं। एक इन्फॉर्मेशन जो आपको देनी थी कि अगर आप कभी Chandigarh airport आते हो कहीं से या फिर आपकी फ़्लाइट Chandigarh से है, तो आपको क्या करना है कि आपको Chandigarh में तैंतालीस बस स्टैंड या फिर सत्रह बस स्टैंड, या फिर आप पंचकुला हरियाणा से आ रहे हो तो आपको पंचकुला बस स्टैंड से एयरपोर्ट शटल बस सर्विस मिल जाती है, जिसका किराया मात्र सौ रुपये है, मात्र सौ रुपये। अदरवाइज़ आप Chandigarh से आओगे तो कब टैक्सी वाला आठ नौ सौ रुपये आपसे ऐटेगा। तो आप अगर आपके पास टाइम है, क्योंकि ये एक डेढ़ घंटा लग जाता है, पंचकुला से डेढ़ घंटा लगा लीजिए और सत्रह से एक घंटा और तैंतालीस सेक्टर से आप लगा लीजिए चालीस मिनट। अगर आपके पास इतना टाइम है तो हर बीस मिनट के बाद इस बस की सर्विस है। सुबह साढ़े पाँच से रात ग्यारह बजे तक चलती है। तो आप इस सर्विस का फ़ायदा ले सकते हो और आपको कुछ पैसे भी बच जाएंगे। जो नाजायज़ लूट होती है यहाँ पे एयरपोर्ट पे, क्योंकि छोटा एयरपोर्ट है तो बड़ी लूट होती है यहाँ पे टैक्सी के नाम पे। आप इस बस को यूज़ कीजिए। आपको ये बस एयरपोर्ट के बाहर जब आप निकलोगे तो वहाँ भी मिल जाएगी। ग्राउंड फ्लोर पे जाके बिल्कुल नीचे जाना है, वहाँ पे डिपा अराइवल पे आपको बस मिल जाएगी और रेड कलर की बस होगी। तो आप इस बस में जा सकते हैं। बहुत बढ़िया सर्विस ये प्रोवाइड कर रही है Chandigarh गवर्नमेंट। हमारे पास
रात का टाइम है।
दोस्तों रात के लगभग बारह बज गए हैं और अभी हम खड़े हैं लोकमान्य तिलक टर्मिनस स्टेशन के बाहर। एयरपोर्ट पे लगभग हम दस बजे पहुंच गए थे और एक घंटा हमारा लगेज कलेक्शन में लग गया, तो आप भी एक घंटा लेके चलना कम से कम। और उसके बाद हम फिर ऑटो स्टैंड पे गए, ढाई सौ का ऑटो मिल गया मिल गया हमें। अदरवाइज़ हम ओला से करते दो सौ बीस में मिल रहा था, बट हमारे पास इतना टाइम नहीं था क्योंकि ट्रैफिक यहाँ बहुत होती है, तो जल्दी जल्दी हम यहाँ पहुँच गए। और अभी हमारी ट्रेन की लगभग आधा घंटा पौना घंटा पड़ा हुआ है, तो अगर आप भी आओ तो आप भी उस टाइम के हिसाब से एक घंटा अपना माइनस कर देना, क्योंकि एक घंटा तो आपका एयरपोर्ट पे लगेगा। और वहाँ से अगर टाइम है तो आप ओला उबर भी ट्राई कर सकते हो, अदरवाइज़ ऑटो से नेगोशिएशन कर सकते हो अगर आपके पास टाइम है तो। हमारे पास टाइम नहीं था तो हमने कोई नेगोशिएशन नहीं की। अभी हमारी ट्रेन है बारह पैंतालीस की, देखते हैं अभी प्लेटफॉर्म पे लगी है कि नहीं। तो दोस्तों ये है हमारा रूम, ए सी रूम है और ये है वॉशरूम, वॉशरूम भी क्लीन है। ये रूम ए सी है और एक तरह की ये प्रॉपर्टी ऐसे जैसे एक विला है वैसे ही प्रॉपर्टी है। और इस तरफ बालकोनी दे रखी है, ये देखिए। और ये बाहर का एरिया है और इसका प्राइस हमें पड़ा है लगभग पाँच हज़ार रुपये तीन दिन का। तो अभी हम देखते हैं कैसा है ये। दोस्तों अभी मैं बैठा हूँ अपने होटल में, ट्रिपल बीच रिजॉर्ट जो है कोलवा बीच के पास है। हम लगभग साढ़े बारह बजे सुबह मडगांव रेलवे स्टेशन पहुँचे। हमारी ट्रेन लगभग एक घंटा लेट थी। उसके बाद हमने ट्राई किया कि हमें कोई बस मिल जाए, बट यहाँ पे इतनी टूरिस्ट फ्रेंडली चीज़ें हैं नहीं है goa में। अगर कोई बस है भी है तो कोई बताएगा नहीं, ये आप समझ लीजिए। तो हमें बस नहीं मिली, तो हमने थोड़ी नेगोशिएशन जितनी, क्योंकि नेगोशिएशन भी इतनी यहाँ होती नहीं है, ओला उबर है नहीं है, ऑटो वालों की अपनी दादागिरी है। तो ढाई सौ रुपये दिए हमने छः किलोमीटर के। और अभी हम अपने होटल में पहुंच गए हैं। अभी हम फ्रेश वगैरह होंगे, कुछ अपना सुबह ब्रेकफास्ट कर लिया था, अभी लंच वगैरह करेंगे। और जो गाड़ी वगैरह रेंट रेंट के लिए वो होटल में ही मिल जाती है, मोस्टली सब होटल के वालों के पास होता है, तो वो सर्विस हम इनसे ही ले लेंगे। आज हम कोई स्कूटी वगैरह रेंट नहीं करेंगे क्योंकि आज तो आ, आज दिन निकल गया है, तो हाफ डे के पैसे क्यों पे करने, तो कल करेंगे। आज हम रिफ्रेश होंगे, थोड़ा एंजॉय करेंगे। और हमारे हितेश भाई ने आज वादा किया था हमें पार्टी करेंगे, तो आज इनसे हम पार्टी लेंगे क्योंकि शर्त हार चुके हैं। इस वीडियो के अंत तक बने रहिए, वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।